नमस्कार। जानेंगे इस कारोबारी सप्ताह agri कमोडिटीज़ यानी कृषि फसलों का कारोबार किस तरह देखने मिल सकता है। पिछले हफ्ते हमने देखा कि soyabean में तेज़ी के साथ एक ट्रेडिंग होते हुए दिखी थी, जहां पर निचले स्तरों से यानी 5400, 5350 के आसपास जहां पर प्राइसेस काफ़ी समय से कंसोलिडेट कर रही हैं, वहां से एक शॉर्ट कवरिंग मूव आता हुआ दिखा और हमने 5550 के ऊपर की क्लोजिंग आते हुए देखी। और वहीं जो बाकी agri कमोडिटीज़ हैं या एडिबल oil कॉम्प्लेक्स में जो कमोडिटीज़ हैं जैसे रिफाइंड सोया oil है या फिर कैस्टर सीड है, वहाँ पर एक नरमी के साथ कारोबार होते हुए देखा। तो काफ़ी मिला जुला कारोबार था। शुरुआत करते हैं एडिबल oil कॉम्प्लेक्स में soyabean के साथ ही। तो ऐसा लगता है कि ये जो करंट शॉर्ट कवरिंग मूव है ये कुछ और समय तक चलेगी और हमें हो सकता है कि 5630 से 5670 तक के भाव भी देखने मिले आगे आने वाले सप्ताह में या उसके बाद भी। तो एक इमीडिएट जो ट्रेंड है या रुझान है वो ऊपर की तरफ दिखाई दे रहा है soyabean में। हालांकि पोजिशनल बेसिस पे मुझे लगता है कि 5700 के ज़्यादा ऊपर प्राइजेस जो हैं फ़िलहाल जाने में कामयाब नहीं होंगी, तो एक लिमिटेड अपसाइड के साथ तेज़ी हो सकती है। वहीं रिफाइंड oil में ऐसा लगता है कि 1200 के नीचे की क्लोजिंग आई है तो कुछ और गिरावट देखने मिलेगी और हो सकता है कि हम 1175 से 1180 के लेवल आने वाले कुछ सेशंस में देख पाएँ। तो रिफाइंड oil में फ़िलहाल जो प्रेशर है वो बरकरार रहने की उम्मीद बनी हुई है। इसके विपरीत अगर हम सीपीओ देखें तो सीपीओ में निचले स्तरों से एक बाइंग उभर के आई है और 1100 के करीब की क्लोजिंग देने में कामयाब हुआ है। ऐसा लगता है कि ये जो शॉर्ट कवरिंग मूव है ये और कुछ समय एक्सटेंड होगा और अपसाइड में हमें 1130 से 1135 तक के लेवल आने वाले दो हफ्तों में देखने मिल सकते हैं। आ, साथ ही साथ कैस्टर सीड में जो गिरावट है वो भी यहाँ से लिमिटेड दिखती है और ऐसा लगता है कि 6350 से 6400 के करीब जाके प्राइसेस जो है संभलेगी और वहाँ से दोबारा तेज़ी की तरफ रुख कर सकती हैं। सड़सठ सौ से अड़सठ सौ के लेवल हमें आने वाले दो से तीन हफ्तों में दोबारा दिखाई दे सकते हैं। तो ये जो गिरावट आएगी अगले हफ्ते में कैस्टर सीड में वो एक बाइंग अपॉर्चुनिटी की तरह लिया जा सकता है। तो ओवरऑल फ़िलहाल एडिबल oil कॉम्प्लेक्स में रिफाइंड oil को छोड़कर बाकी जो तीनों काउंटर्स हैं उनमें हल्का सा तेज़ी का रुझान दिखाई दे रहा है। वही रुख करते हैं ग्वार कॉम्प्लेक्स की तरफ। तो ग्वार कॉम्प्लेक्स में हमने लगातार दूसरे हफ्ते में प्रॉफिट बुकिंग आते हुए देखी और इसके पहले हमने काफ़ी अच्छी खासी तेज़ी बिल्डअप होते हुए देखी थी, जहां 7000 के करीब ग्वार सीड और 13500 के ऊपर ग्वार गम के लेवल हमने देखे थे। लेकिन फ़िलहाल ग्वार गम 12200 और ग्वार सीड करीबन 6500 के करीब ट्रेड कर रहा है। ऐसा लगता है कि ग्वार सीड में जो करंट गिरावट है ये 6350 6400 तक एक्सटेंड हो सकती है, लेकिन 6200 का एक पोजिशनली महत्वपूर्ण सपोर्ट है जो मुझे नहीं लगता कि बाज़ार इतना जल्दी ब्रीच करेगा। तो एक तरह से जब उसके नज़दीक प्राइसेस आएंगे तो वहाँ से दोबारा तेज़ी आने की संभावना है।
लेकिन अगले तीन या चार सेशन पहले जो रुझान रहेगा वो 6350 की तरफ रह सकता है और वहाँ से जो निवेशक हैं, पोजिशनल ट्रेडर हैं, दोबारा बाइंग कर सकते हैं। सिमिलरली ग्वार गम में 11300 से 11400 का काफ़ी महत्वपूर्ण सपोर्ट है, मुझे नहीं लगता कि वो ब्रीच करेगा। तो उसके नज़दीक जब जाए यानी 11800 11700 के करीब अगर price आती है तो वहाँ से दोबारा बाइंग पोजीशन बनाई जा सकती है मीडियम टर्म बेसिस यानी दो से तीन हफ्ते के लक्ष्य के साथ। अपसाइड में हमें हो सकता है कि दोबारा 13,300 13,400 के लेवल जो है दिखाई दें। लेकिन वंस अगेन ग्वार गम में भी पहले जो दो या तीन सेशन होंगे आने वाले हफ्ते में, ऐसा लगता है कि थोड़ी बहुत गिरावट और गहराएगी और 11,800 तक के लेवल हमें दिखाई दे सकते हैं। वहीं अगर हम जो मसाला पैक है उसकी तरफ रुख करें तो हमने धनिया में अच्छी तेज़ी आते हुए देखी है। दिसंबर वायदा में 8300 के ऊपर क्लोजिंग देने में कामयाब हुआ है और ऐसा लगता है कि ये तेज़ी और एक्सटेंड होगी। 8650 तक के पोजिशनल टारगेट लेके चला जा सकता है दो से तीन हफ्तों के व्यू से। तो करंट लेवल या यहाँ से अगर 70 से 100 रुपये की गिरावट आए तो वहाँ पर भी निवेश के मौके होंगे और 8650 का एक स्तर लिया जा सकता है। वहीं जीरे में भी काफ़ी समय के बाद 16,000 के आसपास क्लोजिंग देने में कामयाब हुआ है। हमने निचले स्तरों में 14,300, 14,400 के भी लेवल देखे थे एक से डेढ़ महीने पहले, वहाँ से अच्छी रिकवरी देखने मिली है। तो ऐसा लगता है ये रिकवरी और एक्सटेंड होगी। और जो अगस्त सितंबर में हमने जो लेवल देखे थे 16,220 से 16,230 के लेवल, वो दोबारा देखने मिल सकते हैं। तो डिप बाइंग यहाँ पर एडवाइजेबल होगी। 15,700 का पोजिशनल सपोर्ट है, इमीडिएट तौर पे 15,850 का एक सपोर्ट है। तो इन लेवल के ऊपर जब तक होल्ड करेगा तब तक डिप बाइंग की जा सकती है। अपसाइड में 16,230 और उसके बाद हो सकता है कि हम 16,450 तक के स्तर भी देख पाएँ। तो ये था एक जायज़ा कि जो मेन agri कमोडिटीज़ है यानी ग्वार कॉम्प्लेक्स, एडिबल कॉम्प्लेक्स और मसाला कॉम्प्लेक्स में हमें क्या रुझान देखने मिल सकता है। धन्यवाद।